राधे राधे। बाबुल का आंगन हिंदी कहानी। शादी के पंद्रह वर्ष बीत जाने पर भी शालिनी को अपने फैसले पर कभी पछतावा नहीं हुआ। केशव के परिवार वालों ने उसे हमेशा सम्मान दिया। उसके दोनों बच्चे मसूरी मंसूरी में उसके देवर शेखर की देखरेख में पढ़ रहे थे। उसके जीवन में सब कुछ ठीक था, फिर भी मन के एक कोने में अपनों को दुखी करने का अप, अपराधो अपराध बोध जब तक तक्षक की तरह फल उठा उसके मन को डसने लगता। केशव के ऑफिस जाने के बाद शालिनी बाकी बचे कामों को पूरा करने में ही लगी थी कि अचानक फोन की घंटी बज उठी। फोन उठाते ही उधर से केशव की चहकती हुई आवाज़ सुनाई दी, तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। आज से बाबुल मेरा बाबुल मोरा नैहर छूटा जाए सुनने के तुम्हारे दिन लद गए, तुम्हारा बरसों का वनवास खत्म हो गया और वह चिर प्रतीक्षित न्योता आ गया जिसका तुम्हें पूरे पंद्रह बरसों से इंतज़ार था। यूँ पहेलियाँ मत बुझाइए, साफ साफ बताइए कि बात क्या है। तुम्हारे हिटलर विष्णु भैया, जिन्होंने कसम खाई थी कि ना कभी तुम्हारी शक्ल देखेंगे और ना ना अपने घर की देहरी लांघने देंगे, आज उन्होंने अपनी बेटी अनाया की शादी में आने के लिए कार्ड और उसके साथ तुम्हें मनाने के लिए एक पत्र भी भेजा है। शायद उन्हें फ्लैट का पत, का पता नहीं था, इसलिए मेरे ऑफिस के पते पर यह पत्र आया है। केशव की बात बातें सुन हत हत हतप्रभ शालिनी के आश्चर्य की सीमा न रही। स्त्री के लिए उसका मायका उसके जीवन का एक ऐसा हिस्सा होता है जिसे वह कभी भुला नहीं पाती। आज मायके से संदेशा पा उसका मन चंचल पंछी बन बन अतीत की गलियों में विचरने लगा। उसके पापा आशुतोष माथुर की विनती शहर माथुर की गिनती शहर के जाने माने वकीलों में होती थी। माँ एक सीधी सादी घरेलू महिला थी। भाई बहनों में सबसे बड़े थे विष्णु भैया। उसके बाद शैल शैली शैल दी शैल दी, फिर सोनाक्षी दी और उससे छोटी वह खुद थी। चारों भाई बहनों के बीच अटूट प्यार था, लेकिन अनुशासन प्रिय विष्णु भैया से तीनों बहनें जितना प्यार करती थी उतना ही डरती भी थी। फिर भी आड़े वक्त पर हमेशा विष्णु भैया ही काम आते, चाहे पापा के कोप से बचना हो या फिर अपनी पसंद की कोई चीज़ लेनी हो।
तीनों बहनें माँ की जगह भैया के पास ही भागी चली जाती थीं। इसी तरह अपना सुख दुख, आक्रोश और आवेग बांटते दिन गुजरते रहे और वे सब भी बचपन लांघ कर जवानी के देहरी पर आ खड़े हुए। पापा ने शैल दी की शादी तय कर दी। साधारण कद काठी और शकल सूरत वाले अरविंद जीजा जी रांची विश्वविद्यालय में फिजिक्स पढ़ाते थे। रांची में उनका हवेली नुमा मकान और पद प्रतिष्ठा को देख पापा ने झट से उनके साथ शैल दी की शादी तय कर दी थी। लेकिन शादी के बाद जब भी शैल दी ससुराल से आती, उनकी बड़ी बड़ी आँखों में एक अजीब सी उदासी और मायूसी नज़र आती, जिसे वे बेवजह ही हँसी में छिपा छुपाती रहती। इसी दौरान एक ट्रेनिंग के सिलसिले में शालिनी को रांची जाना पड़ा। यह सोचकर वह बेहद खुश थी कि शैल दी के साथ ढेर सारी बातें और मस्ती करने का मौका मिलेगा। लेकिन वहाँ पहुंचकर उसका सारा उत्साह ठंडा पड़ गया। उसे अब जाकर एहसास हुआ था कि शैल दी के चेहरे की रौनक और आँखों की चंचलता क्यों गायब हो गई है। अरविंद जीजा जी जैसा नीरस और क्रोधी व्यक्ति उसने पहले कभी नहीं देखा था। हर समय शैल दी उस चिड़चिड़े आदमी के हजार इशारों पर नाचती रहती, फिर भी उन्हें पत्नी में कोई गुण ही नज, गुण ही नज़र नहीं आता, बस कमियाँ ही कमियाँ निकालते रहते। लेकिन शैल दी की सहन शक्ति का जवाब नहीं था। वो जो चुपचाप सब सहती सुनती रहती। जिस दिन उसे घटना पटना घर लौटना था, शैल दी उसे बार बार समझाती रही कि मम्मी पापा को कुछ मत बोलना। उनकी बातें सुनकर वह झुंझला पड़ी थी। दी, आपने तो आज्ञाकारी बेटी बनने की हद पार कर दी। आपका यूँ घुट घुट कर जीना मेरी आत्मा को कम छलनी नहीं करता है। कितना अच्छा होता अगर आप राहुल के लिए अपने हृदय के द्वार खोल देती। चौंकिए मत, क्यों, क्या मैं नहीं जानती कि आपकी सहेली हेमा का देवर राहुल आप पर जान छिड़कता था। आप भी उसे कम प्यार नहीं करती थी, फिर भी उसे अपने आस-पास भी भटकने नहीं दिया। क्या दोष था राहुल का? यही कि वह हमारी जाति का नहीं था। पर।
आपको इस बात की ज़्यादा चिंता थी कि मम्मी पापा की इज़्ज़त पर कोई आँच न आए। मैं तो कहती हूँ, अगर आप राहुल के साथ भाग जाती तो कौन सा आसमान टूट पड़ता। कम से कम आप तो चैन से रहती। शैल दी ने बढ़ बढ़कर झट से अपना हाथ उसके मुँह पर रख दिया था, पर उस, उनकी आँखें भर आई थी। टूटे सपनों का दर्द जैसे उनकी आँखों से पिघल रहा हो। हमेशा से महत्वाकांक्षी रही सोनाक्षी दी की शादी पापा ने काफ़ी ऊँचे खानदान में की थी। प्रतीक जीजा जी शहर के बड़े बिजनेसमैन थे और इकलौती संतान थे। इस रिश्ते से सभी लोग बेहद खुश थे। सोनाक्षी दी की सास कलावती भी सुंदर, संस्कारी और बड़ी पढ़ी लिखी बहू पाकर निहाल थी। लेकिन सोनाक्षी दी ने जब एक के बाद एक दो बेटियों को जन्म दिया तो उनकी सासू माँ का रवैया ही बदल गया, क्योंकि वंश चलाने के लिए उन्हें बेटा चाहिए था। फिर शुरू हुआ एक के बाद एक गर्भपात का सिलसिला। किसी को भी उन, ना उनके जर जर्जर होते शरीर का ख्याल था, ना ही छलनी होते दिल का। कभी समझौता नहीं करने वाली सोनाक्षी दी की ज़िंदगी ही समझौता बन गई थी। कई गर्भपात के बाद वह जब बेटा हुआ तो उसे संभालने की शक्ति उनमें नहीं बची थी। उनके बेटे को तो उनकी सासू माँ ने संभाल लिया, लेकिन वे खुद एनीमिया के साथ मलेरिया का प्रहार झेल नहीं सकी और अपने नवजात शिशु को छोड़ पंचतत्व में विलीन हो गई। दोनों बहनों के दारुण दुख ने शालिनी का हृदय तार तार कर दिया और उसने शादी न करने का फैसला कर लिया। घर के लोग समझाते रहे पर वह अपनी जिद पर अड़ी रहे, अड़ी थी। M M S S C करने, एम एस एस सी करने के बाद वह रिसर्च में पूरी तरह डूब गई। वही उन, वही उसकी मुलाकात केशव से हुई। नि, निश्चल मन का केशव काफ़ी सुलझा हुआ इंसान था। शालिनी की इस तरह की उलझन को सुलझाते सुलझाते वह खुद ही उसके प्यार में उलझता चला गया था, जिसका आभास शालिनी को भी जल्द ही हो गया। केशव के प्यार और निष्ठा ने शालिनी के शादी न करने के फैसले को यह जानते हुए भी बदल डाला कि।
केशव विजातीय है। केशव से शादी करने के उसके फैसले की जानकारी होते ही घर में जैसे भूचाल आ गया। पापा से ज़्यादा तो विष्णु भैया तिल, तिलमिला उठे थे। हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी जो इस शादी के लिए इजाज़त मांगने आ गई? अगर तुमने केशव से शादी करने की बात भी सोची तो तुम्हारी जान ले लूँगा। मजबूर होकर शालिनी और केशव ने कोर्ट में शादी कर ली और उसके साथ ही मायके से उसका रिश्ता हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। कभी वह भैया की सबसे लाडली थी, लेकिन वह भैया उसके जीवन के सबसे महत्वपूर्ण फैसले में उसका साथ देने की बजाय दुश्मनों सा व्यवहार कर रहे थे। ना पहले ना पहले हुई दोनों शादियों से सीख ली, ना अपनी छोटी बहन के मन को समझने की कोशिश ही की। पूरे परिवार में एक माँ ही थी जो सिर्फ इतना जानकर कि उसकी बेटी दुख सुखी दाम्पत्य जीवन जी रही है, इस शादी से पूरी तरह संतुष्ट थी। शादी के पंद्रह वर्ष बीत जाने पर भी शालिनी को अपने फैसले पर कभी पछतावा नहीं हुआ। केशव के परिवार वालों ने उसे हमेशा मान सम्मान दिया। उसके दोनों बच्चों मसूरी और देवर शेखर की देखरेख में पढ़ रहे थे। उसके जीवन में सब कुछ ठीक था, फिर भी मन में एक कोने में अपनों को दुखी करने का अपराध अपराध बोध जब तब तक्षक की तरह फन उठाकर उसके मन को डसने लगता। तभी काल बेल की आवाज़ काल बेल की आवाज़ सुन उसके भटकते मन पर लगाम लगी। वह दरवाजे की तरफ लपकी। केशव ने अंदर आते ही मुस्कुराते हुए उसके हाथों में लिफाफा थमा दिया। वह लिफाफा थामे बेडरूम में आ गई। केशव से चाय तक पूछने का उसे होश नहीं रहा। बस जल्दी से पत्र खोल पढ़ने लगी। शालिनी आशीष। समझ में नहीं आता कि मुँह से तुम्हें आशीर्वाद दे रहा हूँ। जिस समय तुम्हारे सिर पर आशीर्वाद भरा हाथ रख तुम्हें समाज के कुटिल कटाक्ष से बचाना चाहिए था, उस समय मैं खुद तुम्हारे विरुद्ध विषमन कर अपना चेहरा उज्जवल कर रहा था।
मेरे ही कारण तुम अपने घर में पराई हो गई, कई अपमान व दर्द झेले। अगर आज तुम मुझे क्षमा ना भी करो तो मैं तुम्हें दोष नहीं दूँगा। माँ ने तो वैसे भी मुझ तुम्हें कभी दोषी नहीं माना। माँ के जाने के बाद मैंने पापा की आँखों में भी पल पल तुम्हारा इंतज़ार देखा। फिर भी मम्मी पापा ने अपने बेटे और अपने बुढ़ापे के एकमात्र सहारे का कभी विरोध करने का एहसास नहीं किया। कहते हैं, जो किसी से नहीं हारता वो अपनी ही संतान से हार जाता है। मम्मी पापा के बाद अप, अपनी ही संतान से हार, हारने की बारी मेरी थी। मेरी बेटी अनन्या ने मुझे लाकर उसी दो राहे पर खड़ा कर दिया जहाँ लाकर कभी तुमने हम सबको खड़ा किया था। उस उसने तो साफ साफ यह भी कह दिया कि अगर मैं बदलते समय के साथ नहीं बदलूँगा तो अकेला रह जाऊँगा। कभी बड़ी निष्ठुरता से अपनी बहन का त्याग करने वाला भाई एक पिता के रूप में अपनी ही बेटी के आगे विवश हो गया। जब उसने मेरी रूढ़िवादी सोच की धज्जियाँ उड़ा दी, तब मेरी समझ में आया कि मेरे हाथों कितना बड़ा अन्याय हो गया। अब अवसर है कि माँ की कतार दृष्टि की याद तो मुझे सहमा जाती है। इस पत्र के साथ अनन्या की शादी का कार्ड भी है। अगर तुम और केशव मुझे माफ़ कर सको तो सारी प्रताड़ना, अपमान और उपेक्षा को भुला अपने पूरे परिवार के साथ अनन्या की शादी में अवश्य आओ। अगर माफ़ ना भी कर सको तो भी पापा की प्रतीक्षा करती आँखों का ख्याल करके ज़रूर आओ। तुम्हारा तुम्हारे इंतज़ार में तुम्हारे भैया। शादी के कार्ड पर फ़ोन नंबर लिखा था। शालिनी के हाथ खुद ब खुद नंबर डायल करने लगे। हेलो भैया की आवाज़ थी। सुनते ही शालिनी की जुबान जैसे तालू से चिपक गई। लेकिन भैया उसकी चुप्पी से ही ताड़ गए। कौन? क्या शालिनी? हाँ, मुश्किल से एक शब्द निकल पाया। क्या तुमने मुझे माफ़? ये क्या भैया, भाई बहन के बीच माफ़ी जैसे शब्द कहाँ से आ गए? ऐसा बोलकर एक बार फिर आपने मुझे पराया कर दिया। मेरे भैया मुझसे माफ़ी मांगे, यह तो मुझे कभी भी मंजूर नहीं होगा। आप तो हमेशा डांटते हुए ही अच्छे लगते हैं। आज भी आप मुझे डांट कर अधिकार से बुलाइए, देखिए मैं कैसे सिर के बल दौड़ी चली आती हूँ। तभी उधर से भैया की आवाज़ आई, ज़्यादा तीन पाँच मत कर, जल्द से जल्द पहुँच, ढेर सारे काम पड़े हैं। भैया की मीठी डांट सुन आंसुओं आंसुओं के सैलाब भी बीच, सैलाब के बीच शालिनी हंस पड़ी। राधे राधे। आप सभी लोगों को अगर ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें।